Hello Assalamualaikum, this is Anjeet, Management Consultants and Certified Success Coach आज मैं जिस टॉपिक पर बात कर रहा हूं बहुत सारे speakers, trainers और दुनिया के बड़े बड़े corporate trainers भी इसी टॉपिक पर बात करते हैं क्योंकि ये word अगर किसी का ठीक हो जाए अगर ये attitude लोगों का बदल जाए तो मैं समझता हूं दुनिया का नक्षा बदल जाए क्योंकि अगर लोगों का attitude ठीक होगा तो वो ही दुनिया को बहतर बना सकते हैं क्योंकि दुनिया को बहतर बनाने वाला कोई और नहीं है वो आप और आपके काम है अगर आपके काम बहतर हो जाएंगे एक नया वर्ड जनरेट नहीं करते हैं, वो ही वर्ड है, लेकिन स्टोरी डिफेंट है, that is called the great attitude, एक attitude आपकी लाइफ को बहतर भी बना सकता है, बत्तर भी बना सकता है, क्योंकि जब तक आप चीजों को देखने का नजरिया नहीं बदलेंगे, तो चीजें आपके लिए नहीं देखते हैं, वैसा impact आपकी दिमाग के अंदर आता है, कुछ लोग कहते हैं, कि ये रोशनी जो है, आँखों में चुटती है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं, इस रोशनी की वज़ा से हम दुनिया को देख सकते हैं, कुछ लोग कहते हैं, कि रात काली है, उसका रंग काला है, कुछ लोग कहते हैं इसी का तो इंतजार करते हैं क्यूंकि आराम करने का वक्त हमें रात कोई मिलता है हर एक बंदी की अपनी एक कहानी है, ये कहानी शायद कभी खतम नहीं होगी लेकिन मैं जो आपके साथ अभी स्टोरी शेर करने जा रहा हूँ इस स्टोरी को अगर आप समझ गए तो कभी भी ओर्डिनाइजेशन में जगड़ा नहीं करेंगे अगर आप ये कहानी समझ गए, यूनिवरसिटी, कॉलेज, साइटी, इंवार्मेंट जहां कहां आप पहले हुए हैं वहां पर आपका सोचने का तरीका बदल जाएगा जब आपके सोचने का तरीका बदल जाएगा, तो चीज़ों को देखने का नजर्या भी बदल जाएगा एक मरतबा शहिद की मक्ही एक परिंदे से दोस्ती बना कर बैठती है और परिंदा बड़ा ही शातिर और अच्छे दिमाग वाला परिंदा होता है वो परिंदा एक मरतबा शहिद से कहता है कि मैं तुम्हें देखती रहती हूँ देखता रहता हूँ, तुम सारा दिन महनद करते हो, सारा दिन काम करते हो और मैं देखता हूँ, तुम सुभा से अपना काम स्टार्ट करते हो जब तक सूरज डूब नहीं जाता तब तक तक तुम लगे रहते हो तुमें ना अपने खाने की चिंता है ना खाने की कोई तुमें परवा है ना तुमें अपनी सहत की कोई परवा है आखर तुम चाहते क्या हो इस दिंदगी से इस लाइफ से तुम्हें चाहिए क्या वो कहता है कि बस मेरा काम है फूलों पे बैटना और उनके अंदर जो अंदर की अच्छाई है उनको निकालना और जमा करना यही मेरा काम है कि तर ठीक है मैं तुम्हारा काम तो समझ रहा हूँ लेकिन मुझे एक बात बताओ उड़ा देता है और फिर उसको नचोड के तुम्हारी मैंनत को खुद क्या कर जाता है हजन कर जाता है अगर इनसान नहीं पहुंचता तो कोई जानवर आता है वो तुम्हारे बनाए हुए घोसले को चुटकियों में खा जाता है क्या तुम्हें दुख नहीं होता शहद ने बड़ा खुबसा जवाब दिया जी नहीं मुझे बिलकुल भी दुख नहीं होता कि वो शहद निकाल के मेरे सामने निचोड दे मेरे शहद के घोसले को उठाए और खा जाए क्यूंकि ये वो निचोड तो सकते है मेरा घोसला खा तो सकते है लेकिन मुझ मेरे अंदर शहद बनाने की क्वालिटी को कभी नहीं खा सकते कभी उसको निचोड नहीं सकते ये वस रील गुट एंसर इस वन एंसर नोग चेंग माइंट परसेप्शिन बद दो अनदर इगनिशन if I change my perception if I change my eyesight if I change my mind sight to see the things the things will be turned out to be very positive for me most of the unsuccessful people of all time they work on their mindset they not only work on the physical essence they work on mindset first and then they start working on their... their physical essence अगर आपने अपने अटिटूट को बदला उस शहिद की मक्ही की तरह सोचना स्टार्ट किया तो हर जगा आपको positivity अच्छा ही दिखना स्टार्ट हो जाएगी उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंदाई होगी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि अगली बता जब आप मेरी वीडियो देखे, नोटिफिकेशन आपकी मुबाइल की स्क्रिन पर हो थैंक्यू वर्य माच्च